Shiv Sena की मुसीबतें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। जहां एक तरफ Shiv Sena और अभिनेत्री kangana ranaut की जुबानी जंग जारी है, तो दूसरी तरफ शुक्रवार को Shiv Sena की दबंगई का एक और नया कारनामा सामने आया है। दरअसल शुक्रवार को नौसेना के पूर्व अधिकारी Madan Sharma की Shiv Sena कार्यकर्ताओं द्वारा पिटाई करने का एक वीडियो सामने आया। इस वीडियो में Shiv Sena के कार्यकर्ता नेवी के पूर्व अफसर को घसीटते हुए उनके घर से बाहर लाए और बुरी तरह से पीटते हुए दिख रहे हैं। बताया गया कि Shiv Sena के कार्यकर्ता इस बात से नाराज थे कि नौसेना के पूर्व अधिकारी ने कथित तौर पर मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की ऐसी तस्वीर व्हाट्सएप पर फॉरवर्ड की थी जिसमें छेड़छाड़ की गई थी। ये बात शिवसैनिकों को नागवार गुजरी और उन्होंने अफसर को बुरी तरह से पीटा। हमले में शर्मा को काफी गंभीर चोटें आई हैं, उनकी आंख को नुकसान पहुंचा। उनका इलाज Mumbai के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में चल रहा है। रिटायर्ड नेवी अफसर की शिकायत पर शाम को ही इस मामले में केस दर्ज कर लिया गया। Mumbai में नौसेना के पूर्व अधिकारी Madan Sharma पर हमले के केस में पुलिस ने छह शिव सैनिकों को गिरफ्तार किया और देखिए तुरंत ही थाने में इनको जमानत भी मिल गई। वहीं पूर्व नौसेना अधिकारी Madan Sharma का कहना है कि उन्होंने कार्टून खुद नहीं बनाया है। सोशल मीडिया पर यह कार्टून किसी ने फॉरवर्ड किया था, जिसे उन्होंने भी फॉरवर्ड कर दिया। इसके बाद उन पर हमला बोल दिया गया। इस घटना को लेकर बीजेपी उद्धव सरकार पर हमलावर है। बीजेपी के प्रवक्ता संबित पात्रा ने ट्वीट कर कहा कि वाह Shiv Sena, एक बुजुर्ग सेनापति पर वार कर कितना सम्मान बढ़ाया आज आपने छत्रपति शिवाजी महाराज का, वाकई आप शेर हैं। नेवी अफसर की पिटाई मामले पर अभिनेत्री kangana ranaut भी उद्धव सरकार पर हमलावर हो गई हैं। कंगना ने मारपीट का वीडियो शेयर कर इस मामले को शर्मनाक बताया है।
महाराष्ट्र में सरकार का आतंक और अत्याचार दिन ब दिन बढ़ते ही जा रहे हैं। आज उन्होंने एक एक्स सर्विसमैन को दिन दहाड़े सबके सामने बहुत सारे लोगों ने एक अकेले इंसान को, वेटरन को अटैक किया और उन्हें बहुत बुरी तरह से मारा। उनकी गलती यही थी कि उन्होंने सरकार की निंदा की। रिपब्लिक चैनल को महाराष्ट्र में बंद किया जा रहा है क्योंकि वो सरकार के काम करने के तरीकों को क्वेश्चन करते हैं, जो कि आर्टिकल उन्नीस के अंतर्गत संविधान की वायलेशन है। सेल्फ मेड इंसान जो अर्नब गोस्वामी जी ने ये फ्रॉम अ स्क्रैच खुद बिल्ड किया है, उनकी आवाज को, उनके बिजनेस को, उनके काम को पूरी तरह से खत्म करने की साजिश और हिम्मत दिखाई जा रही है।
मैं यही चाहती हूँ कि सत्ता और राजनीति से परे यहाँ पे मानव और साधारण मानवीय के हक के, के चलते केंद्र सरकार इन चीज़ों में हस्तक्षेप करे और हमारे संवैधानिक अधिकारों को बचाए। जय हिंद।
महाराष्ट्र के पूर्व सी एम देवेंद्र फडणवीस ने भी ट्वीट कर कहा कि नौसेना के पूर्व अधिकारी की गुंडों ने सिर्फ इस वजह से पिटाई कर दी क्योंकि उन्होंने व्हाट्सएप पर एक मैसेज फॉरवर्ड किया था। उद्धव ठाकरे, इस गुंडा राज को रोकिए, हम कड़ी कार्रवाई चाहते हैं और इन गुंडों को सजा मिलनी चाहिए। H S news के लिए प्रीति चौहान की रिपोर्ट।
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।